Shram vibhajan aur Jati pratha, ये पाठ बाबा भीमराव अंबेडकर के फेमस भाषण एनिहिलेशन ऑफ कास्ट का हिंदी रूपांतर है, जो लेखक ने जाति पाति तोड़क मंडल लाहौर में सन 1936 में दिया था। इस पाठ में लेखक ने जाति प्रथा को Shram vibhajan यानी काम का एक तरीका मानने की विचारधारा को रद्द किया है, खारिज किया है, बल्कि इसके ढेर सारे नुकसानों को भी बताया है। इस पाठ में बाबा साहब ने उन लोगों को करारा जवाब दिया है जो जाति के नाम पर Shram vibhajan को सही मानते हैं। बाबा साहब ने ऐसे लोगों को तर्क देकर समझाया है कि जाति के आधार पर Shram vibhajan करना समाज के लिए कितना हानिकारक है। डॉक्टर भीमराव कहते हैं कि आज के दौर में भी जातिवाद का समर्थन करने वाले ढेरों लोग हैं जो जातिवाद का समर्थन अलग-अलग तर्क, अलग-अलग दलीलें देकर करते हैं। जातिवाद के समर्थकों द्वारा एक तर्क ये भी दिया जाता है कि मॉडर्न सभ्य समाज में काम की काबिलियत के लिए Shram vibhajan यानी काम का बंटवारा करना ज़रूरी है और जाति प्रथा Shram vibhajan का ही दूसरा रूप है, इसीलिए जातिवाद में कोई बुराई नहीं है। लेकिन देखा जाए तो जाति प्रथा यानी Shram vibhajan काम के बंटवारे के साथ-साथ लोगों का भी बंटवारा करती है। समाज के लिए Shram vibhajan ज़रूरी है, लेकिन Shram vibhajan जाति के आधार पर नहीं, बल्कि इंसान की योग्यता, उसकी एबिलिटी, उसकी रुचि, उसकी इंटरेस्ट और उसकी कार्यकुशलता और निपुणता के आधार पर होना चाहिए। भारतीय समाज की जाति प्रथा की यही खासियत है कि ये काम के आधार पर श्रमिकों का विभाजन नहीं करती, बल्कि पहले से ही विभाजित वर्गों ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र के आधार पर काम का विभाजन करती है। जैसे ब्राह्मण वेद और पुराणों का ही अध्ययन करेंगे तो क्षत्रिय रक्षा का ही काम करेंगे, वैश्य व्यवसाय यानी बिजनेस करेंगे तो शूद्र साफ सफाई का ही काम करेंगे। सो भले ही उस इंसान को इस काम करने में रुचि हो या ना हो, लेकिन उसे ये काम मजबूरी में करना पड़ेगा। सो इस तरह की व्यवस्था पूरे विश्व में किसी भी समाज में नहीं दिखाई देती और नहीं पाई जाती। भीमराव अंबेडकर जी कहते हैं कि जाति प्रथा को अगर हम Shram vibhajan मान भी लेते हैं तो ये बिल्कुल भी ठीक नहीं है, क्योंकि ये इंसान की इच्छा और रुचि के हिसाब से नहीं होती है। इसमें इंसान जिस जाति या वर्ग में जन्म लेता है उसे उसी के अनुसार काम करना होता है, तो भले ही फिर वो उसकी रुचि का काम हो या ना हो। और ये सब कुछ उसके माता-पिता के सामाजिक वर्ग के हिसाब से बच्चे के जन्म से पहले ही यानी गर्भ से ही निर्धारित कर दिए जाते हैं कि उसका पेशा क्या होगा।
यही जाति प्रथा का सबसे नेगेटिव पहलू है, सबसे नकारात्मक पहलू है। जबकि होना तो ये चाहिए कि इंसान को उसकी रुचि के आधार पर काम करने की आज़ादी होनी चाहिए। जैसे अगर कोई ब्राह्मण का बेटा सैनिक, वैज्ञानिक या इंजीनियर बनकर देश की सेवा करना चाहता है तो उसे ऐसे करने का अधिकार होना चाहिए। यानी इंसान को अपनी रुचि और क्षमता के हिसाब से अपना कार्य क्षेत्र यानी करियर चुनने की आज़ादी मिलनी चाहिए, तभी देश को कार्यकुशल और क्षमतावान इंसान मिल सकेंगे, जो समाज और राष्ट्र निर्माण में अपनी महत्वपूर्ण भूमिका निभा सकेंगे। अंबेडकर जी यहाँ पर जाति प्रथा के दोष बताते हुए कहते हैं कि जाति प्रथा इंसान के पेशे यानी करियर को पहले से ही निर्धारित तो करती ही है, साथ ही साथ ही इंसान को जीवन भर उसी पेशे में बांधे रखने को मजबूर भी करती है। भले ही इंसान को उस काम को करने की इच्छा हो या ना हो, या फिर उस पेशे की कमाई से उसका और उसके परिवार का भरण पोषण ठीक से हो रहा हो या नहीं हो रहा हो, यहाँ तक कि उसके भूखे मरने की नौबत भी आ जाए तो भी वो अपना पेशा नहीं बदल सकता। जबकि आधुनिक समय में कई बार बुरी परिस्थितियों में इंसान को अपना पेशा यानी करियर बदलने की ज़रूरत पड़ सकती है, जिससे कि वो अपने परिवार का भरण पोषण अच्छे से कर सके। लेकिन अगर मुश्किल परिस्थिति में भी इंसान को अपना पेशा बदलने की आज़ादी ना हो तो उसके भूखे मरने की नौबत तो आएगी ही। जाति प्रथा किसी भी व्यक्ति को ऐसा पेशा चुनने की अनुमति नहीं देती है जो उसका पुरखों का यानी उसका पैतृक पेशा ना हो। इसीलिए काम में परिवर्तन की इजाज़त ना देकर जाति प्रथा भारत में बेरोजगारी बढ़ाने में भी अहम भूमिका निभाती है। Shram vibhajan की दृष्टि से भी जाति प्रथा में कई दोष हैं, क्योंकि जाति प्रथा में Shram vibhajan मनुष्य की इच्छाओं पर निर्भर नहीं होता है। इसमें मनुष्य की व्यक्तिगत भावनाओं और व्यक्तिगत रुचि का कोई स्थान और महत्व भी नहीं होता है। हर जाति या वर्ग के लोगों को उनके लिए पहले से ही निर्धारित कार्य करने पड़ते हैं। कई लोगों को अपने पूर्व निर्धारित या पैतृक कामों में कोई रुचि नहीं होती है और फिर भी उन्हें वो काम करने पड़ते हैं। ऐसी स्थिति में जब इंसान अपनी इच्छा के विपरीत ऐसे काम करता है तो वो उस काम को पूरी लगन, पूरी शिद्दत और मेहनत से नहीं करता, बल्कि सिर्फ टाल मटोल ही करता है। और जब इंसान किसी काम को अधूरे मन से करेगा तो वो उस काम में कुशलता कैसे प्राप्त कर सकता है? सो आखिरकार इस बात से ये साबित होता है कि इंसान के आर्थिक पहलू यानी फाइनेंशियल कंडीशन के लिए भी जाति प्रथा हानिकारक है, क्योंकि ये इंसान की स्वाभाविक रुचि के अनुसार काम करने की अनुमति नहीं देती है। बेमन से किए गए काम में इंसान कभी भी उन्नति और कामयाबी नहीं प्राप्त कर सकता। सो Shram vibhajan aur Jati pratha के नुकसान बताने के बाद बाबा साहब एक आदर्श समाज कैसा होना चाहिए इस बारे में बताते हैं।
मेरी कल्पना का आदर्श समाज। डॉक्टर भीमराव कहते हैं कि मेरी कल्पना का आदर्श समाज वो है जहाँ स्वतंत्रता, समानता और भाईचारा हो और किसी भी आदर्श समाज में इतनी गतिशीलता, आगे बढ़ने का भाव तो होना ही चाहिए कि समाज में समय के साथ कुछ परिवर्तन आसानी से किए जा सके। और जनता की भलाई के लिए किए गए फैसलों का लाभ उच्च वर्ग से निम्न वर्ग तक के लोगों को एक समान रूप से मिल सके, जिससे कि समाज के सभी लोग उन्नति के मार्ग पर अग्रसर हों। समाज में लोगों के बीच किसी प्रकार का कोई भेदभाव नहीं होना चाहिए। जिस समाज में लोग एक दूसरे की भलाई का ध्यान रखते हैं, वो समाज निश्चित रूप से उन्नति और कामयाबी हासिल करता है। डॉक्टर भीमराव कहते हैं कि समाज में भाईचारा दूध और पानी के जैसा होना चाहिए। जैसे पानी दूध में मिलकर दूध जैसा ही हो जाता है, फिर उसे दूध से अलग नहीं किया जा सकता। ठीक उसी तरह समाज में भाईचारा होना चाहिए। जिस समाज में कोई भेदभाव ना हो, वही सही मायने में लोकतंत्र है। लेखक कहते हैं कि लोकतंत्र सिर्फ़ देश चलाने के लिए एक शासन व्यवस्था नहीं है, बल्कि एक ऐसा समाज है जहाँ लोग एक दूसरे का, अपने साथियों का सम्मान करें, उनके लिए श्रद्धा भाव रखें, जहाँ हर किसी को अपना व्यवसाय, अपना करियर चुनने की आज़ादी हो, वही लोकतंत्र है। लेखक पूछते हैं कि जब हमें कहीं भी आने जाने, अपने जीवन की सुरक्षा करने में, अपने काम के लिए ज़रूरी औज़ार रखने की स्वतंत्रता हमें मिल सकती है, तो फिर हमें अपने मनपसंद काम चुनने की स्वतंत्रता क्यों नहीं मिल सकती? हालाँकि कुछ जाति प्रथा के समर्थक जीवन, शारीरिक सुरक्षा और संपत्ति के अधिकार की स्वतंत्रता को मान भी लेंगे, लेकिन अपने व्यवसाय चुनने की स्वतंत्रता देने के लिए तैयार नहीं होंगे। इसका सीधा सीधा मतलब हुआ कि लोगों को दासता यानी गुलामी में जकड़ कर रखना। दासता यानी गुलामी केवल कानूनी पराधीनता को ही नहीं कहा जा सकता। जब कुछ लोगों को दूसरे लोगों के द्वारा निर्धारित व्यवहार और कर्तव्यों को पालन करने के लिए विवश होना पड़ता है, मजबूर होना पड़ता है, सो ये भी एक तरह की गुलामी है, दासता है। और जाति प्रथा में लोगों को अक्सर अपनी इच्छा के विरुद्ध लोगों द्वारा बनाए हुए कानूनों को मानना ही पड़ता है, क्योंकि जाति प्रथा वाले समाज में विपरीत परिस्थितियों में भी इंसान अपना व्यवसाय नहीं बदल सकता। एक व्यक्ति को अपना जन्म से पूर्व निर्धारित कामों को ही अनिच्छा से ज़िंदगी भर करना पड़ता है, सो चाहे वो उसके लिए सही हो या ना हो। लेखक कहते हैं कि इस तरह के समाज में समानता का अधिकार होना चाहिए। हालाँकि कुछ लोग इसकी आलोचना करते हुए ये भी कह सकते हैं कि सभी मनुष्य बराबर नहीं होते और उनकी ये तर्क थोड़ा बहुत सही भी हो सकता है, क्योंकि सभी मनुष्य इन तीन बातों पर समान नहीं होते हैं। शारीरिक वंश परंपरा, शारीरिक रंग रूप, आकृति, जन्म के आधार पर, यानी वो किस धर्म या जाति में जन्म लेंगे, ये इंसान के अपने हाथ में नहीं होता।
सामाजिक उत्तराधिकार, यानी उसे अपने माँ बाप से कितनी धन संपत्ति या कितना पैसा या अन्य चीज़ें मिलेंगी, वो उसके अपने हाथ में नहीं है। और तीसरा, मनुष्यों के अपने प्रयत्न और कोशिशें। लेकिन इन तीनों विशेषताओं के आधार पर समाज में उनके साथ असमान व्यवहार तो नहीं किया जा सकता, क्योंकि शारीरिक परंपरा और उत्तराधिकारी का अधिकार इंसान के अपने हाथ में नहीं है। इसीलिए इस आधार पर किसी इंसान के साथ असमान व्यवहार नहीं किया जा सकता। जाति, धर्म, संप्रदाय से ऊपर उठकर हमें मानव के प्रति समान व्यवहार रखना चाहिए। समाज में सभी लोगों को समान अवसर और अधिकार मिलने चाहिए। असंभव और इम्पॉसिबल होते हुए भी यही सच है। लेखक कहते हैं कि अच्छे व्यवहार के हक की लड़ाई में वो लोग तो ज़रूरी आगे निकल जाएँगे जिन्होंने अच्छे कुल में जन्म लिया है और जिन्हें विरासत में ढेर सारा पैसा, संपत्ति, व्यवसाय और प्रतिष्ठा मिली है, नाम मिला है। ये कभी भी शारीरिक वंश परंपरा और सामाजिक उत्तराधिकारी के आधार पर फैसला नहीं लेना चाहिए। अगर हमें समाज के सभी सदस्यों से ज़्यादा से ज़्यादा योगदान प्राप्त करना है तो हमें सभी को समान अवसर मुहैया कराने होंगे और सभी के साथ एक समान व्यवहार करना होगा और हर इंसान को उसकी क्षमता के विकास करने के लिए प्रोत्साहित भी करना होगा, क्योंकि किसी इंसान की कोशिशें कम हो सकती हैं और किसी इंसान की ज़्यादा, लेकिन कम से कम हमें सभी लोगों को कोशिश करने के लिए समान अवसर उपलब्ध कराना चाहिए। अंबेडकर जी कहते हैं कि मानवता की नज़र में समाज को दो श्रेणियों में नहीं बांटा जा सकता। व्यवहारिक सिद्धांत यही है कि सभी के साथ समान व्यवहार किया जाए। जैसे राजनीतिज्ञ यानी पॉलिटिशियन सबके साथ समान व्यवहार करते हैं। राजनेता इसी नज़रिए को लेकर चलते हैं कि सबके साथ समान व्यवहार किया जाना चाहिए, तभी उनकी राजनीति फलती फूलती है। हालाँकि समानता एक काल्पनिक दुनिया की चीज़ है, फिर भी राजनीतिज्ञ को सभी परिस्थितियों को दृष्टि में रखते हुए यही मार्ग अपनाना पड़ता है, क्योंकि यही व्यवहारिक भी है और यही उसके व्यवहार की एकमात्र कसौटी भी है।